नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा CDSL के स्टॉक के बारे में, यानी कि सेंट्रल डेपोजिटरी सर्विसेज लिमिटेड। इस स्टॉक की बात करूं तो ये एक मोनोपोली कह लीजिए या डियोपोली कह लीजिए, ये दोनों ही फ्रेम में समय समय इस समय जो है एकदम फिट बैठता है। क्यों? वैसे तो ये डियोपोली है क्योंकि NSDL भी है, लेकिन मार्केट में अभी एक ही स्टॉक लिस्टेड है तो मैं इसे एज अ मोनोपोली कंसीडर कर लेता हूं। ठीक है, अब इस स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक को लगभग साढ़े ग्यारह सौ रुपए से मैं आप सभी के साथ कंटिन्यू अपनी पोर्टफोलियो पिक्स वाली वीडियो में शेयर करता हूं। काफी सारे जो व्यूअर्स हैं शायद उन्होंने किसी ने खरीदा भी होगा, नहीं भी खरीदा तो कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि मैं आपको पिक्स रिकमेंड कर रहा हूं, that doesn't mean कि आप उन्हें खरीदो। उन्हें खरीदने से पहले एक बार खुद भी रिसर्च करो, ये बेस्ट चीज होती है एक। और यही एक ऐसी चीज है जो एक निवेशक को बड़ा बनाती है, बड़ा मतलब वेल्थ बनाती है उसकी। अगर केवल और केवल आप किसी की सुन के स्टॉक मार्केट में काम करते रहोगे तो शायद आपके लिए पैसा बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब CDSL की बात करूं तो इस स्टॉक में कंटिन्यू बढ़िया तेजी बन रही है, लेकिन ये स्टॉक बेचने वाला नहीं है बिल्कुल भी। तो इसी के बारे में बात करेंगे, जिसके पास है उसे क्या करना चाहिए एंड क्या अगर कोई फ्रेश एंट्री लेना चाहता है तो क्या ये लेवल है लेने लायक या फिर थोड़ा सा ज्यादा बढ़ गया है इस समय। इन सब की बात करने वाला हूं आज की वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले यार आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। दोस्तों अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप Upstox या Paytm Money पे अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप अपना डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं CDSL के करंट मार्केट प्राइस की और आज के दिन में क्या हुआ है उसके बारे में जान लेते हैं। अभी तक एक बज के सत्ताईस मिनट का समय हो रहा है, तो नॉर्मल सी बात है 1335 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है, अच्छी खासी तेजी है, लगभग चालीस रुपए स्टॉक ऊपर दिख रहा है, तीन परसेंट की तेजी है। एंड मार्केट से रिलेटेड स्टॉक्स में तेजी है, जहां पे BSE भी तीन साढ़े तीन परसेंट ऊपर है। ठीक है, अभी स्टॉक के बारे में बताऊं तो लगभग 17.76 लाख शेयर्स अभी तक ट्रेड हो गए हैं एंड एवरेज यानी पूरे दिन के जो एवरेज वॉल्यूम्स हैं वो मात्र पांच लाख हैं, यानी more than three time volumes trade हो चुके हैं एंड अभी तो सेकंड हाफ पूरा का पूरा पड़ा है। तो आप कह सकते हैं कि अच्छे खासे वॉल्यूम्स के साथ खरीदारी आ रही है, तेजी बन रही है। ये स्टॉक दोबारा से ऐसा लगता है कि ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। अगर इस स्टॉक के एक महीने के रिटर्न्स देखूं तो 17% के निकल के आ रहे हैं एंड लॉस से अगर कंपेयर करूं तो 24% ये स्टॉक भाग चुका है तीन महीने में। ठीक है, अभी, अभी भी मैं इस स्टॉक को अगर आप इसके हाई से देखूं तो काफी करेक्टेड है, seventeen hundred seven, seventeen hundred thirty four के इसके हाईज हैं, जिसके सामने आपको 1338 पे हो चुका है, अभी वहां पे मिल रहा है। स्टॉक में चार्ट्स के अकॉर्डिंग जैसे ही स्टॉक ने लेवल निकाला है, आप मैं बता दूं आपको एग्जैक्टली 1257 का, तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक 1400 और 1390 तक जाने के लिए तैयार हो गया। तो फर्स्ट हमें जो संकेत मिल रहे हैं वो ये कि इस स्टॉक में जो ये तेजी है वो हो सकता है आपको डायरेक्ट 1380 टू 1400 तक की जाती हुई दिख सकती है। तो पहले तो जिसके पास ये स्टॉक है उसके लिए मैं एक छोटा एसएल दे देता हूं जिसके साथ आपको होल्ड करना चाहिए। स्टॉक में 1300 का क्लोजिंग बेसिस पे एक एसएल होगा जिसके साथ आपको होल्ड करना चाहिए। ये स्टॉक अभी बेचना नहीं है। 1380 1400 तक वन साइडेड जाने की तैयारी कर रहा है, ठीक है। अब इसके थोड़े से वैल्यूएशंस पे आ जाते हैं। तो फिफ्टी, सॉरी, 44 के पीई यानी प्राइस टू अर्निंग पे स्टॉक ट्रेड करता है। लगभग 14,000 करोड़ का मार्केट कैप है इस स्टॉक का। And price to book value की बात करूं तो अराउंड 100 रुपीस के समथिंग है, 119 के something I think. And stock 1300 पे ट्रेड कर रहा है। दैट मीन्स आप कह सकते हैं कि 13 टाइम की प्राइस टू बुक वैल्यू पे ये स्टॉक आपको मिल रहा है, तो सस्ता तो नहीं है। लेकिन इस तरीके के स्टॉक को मार्केट इतने वैल्यूएशंस तो देगा, तो आप इस तरीके से देखेंगे तो आपको लगेगा ठीक है। 105 रुपीस की बुक वैल्यू पर शेयर है, 1340 पे आप कह सकते हैं ट्रेड कर रहा है। तो ये हो गई बात। अब आपको मैं बता दूं इतने महंगे वैल्यूएशंस क्यों मिल रहे हैं। ज्यादा महंगे भी नहीं है वैसे तो, महंगे हैं बस। अब देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी 31% का है कंपनी का, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 41% का है कंपनी का, तो काफी अच्छे कहीं ना कहीं आपको दिख रहे हैं। तो मुझे लगता है इतने मिलने चाहिए। Company is almost debt free, company has delivered good profit growth of 29.4% CAGR over last 5 year. तो काफी अच्छी कंपनी है, मुझे लगता है ये स्टॉक आपकी पोर्टफोलियो का हिस्सा है, तो डेफिनेटली आपको इसको समय देना चाहिए, 5 साल 10 साल। ये एक मल्टी बैगर स्टॉक बनने की दम रखता है। आप सभी को पता है मार्केट में अभी केवल 2 से 3% लोग ही निवेश करते हैं, बाकी की मार्केट में भी पब्लिक को आना बाकी है। एंड जैसे जैसे इंडिया ग्रो हो रहा है, पब्लिक बढ़ रही है स्टॉक मार्केट में, एंड मेरे हिसाब से डेफिनेटली ये एक ऐसा स्टॉक है जो काफी बड़ी वेल्थ बना सकता है। मैं प्रॉफिट की बात नहीं, वेल्थ की बात मैं कर रहा हूं, लेकिन आपके लिए थोड़ा समय देना होगा। ओवरऑल मेरे हिसाब से इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। फ्रेश बाइंग की बात करें तो डेफिनेटली आप खरीद सकते हैं अच्छे स्टॉक को, बट डिप्स पे जरूर एवरेज और एक्यूमुलेट करें अगर गिरता है तो। ये होगी मेरी वीडियो CDSL के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.